हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो इंडियन आउटोस ब्लॉग, आपको अच्छा भी लगा होगा तो मैं आपको बता दूँ किया सॉनेट जो है हाली में अपना वर्ल्ड प्रेमियर कर चुकी है और एक महिने के टाइम के अंदर मार्केट में भी लॉंच हो जाएगी यह गाड़ी मारुती विटारा ब्रेजा, हुंदे वेन्यू, टाटन एक्षान जैसी गाड़ों को राइवल करेगी और यहाँ पर यह बताना बहुत जरूरी है कि जो नई किया सॉनेट है वो हुंदे वेन्यू पे ही बेस्ड है और यह काफी कुछ वैसा ही है जैसे किया सेल् जाने जा रहा हूं कि हुंदे वेन्यू और किया सॉनेट में क्या कुछ एक जैसा है क्या कुछ एकदम अलग है और यह नहीं इन दोनों गाड़ियों के जितने भी डेटेल्स हैं वह मैं आप तक पहुंचाने वाला हूं तो मेरे साथ बने रही है अगर आपने भी तक सब्स मुदध जज टार कि काल और आपिक लिर्भ उन्यू और कि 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 तबंग मेरे से भी तो में रही है तो में बरॉई कि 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 तबंग बने रही हैं आप प तुम लेग कि था लों बने नहीं आप घिका तो चलिए शुरू करते हैं डिजाइन के साथ और पहले गौर करते हैं हुंदाइ वेऍन्जी जो है है युंदल design language है latest design philosophy है उसी पे बेस्ट है और आप देख सकते हैं आगे इसको एक काफी बड़ा एक cascading rail मिलता है और यहीं नहीं आपको multi-tier lighting system भी मिलता है तो hood level पर आपको DRL मिल रहे हैं और middle level पर जो आपकी main beam है वो है यहां पर एक rectangular LED DRL है और नीचे एक आपको fog lamp के साथ साथ फॉस किट भी मिल रही है जो कि इसके SUV वाली लुक को complete करती है अब focus अगर हम Kia Sonnet की तरफ करें तो आप देख सकते हैं कैसे Kia Sonnet Hyundai Venue पर based हो के भी देखने में बिल्कूल अलग है कोई ज्यादा similarity नहीं है दोनों ही प्रोडक्स में जहां आपको Hyundai Venue जो है एक multilayer setup देती है जिसमें आपको hood level पर DRL मिल रहे हैं और main beam जो है वो middle level मिल रही है वहीं Kia Sonnet पे आपको जो main beam है उसी में DRL मिल रहे हैं इसका अगर आप DRL को देखेंगे तो यह काफी trendy design है इसका एक जिसको किया heart beat LED DRL बोल रही है और काफी अच्छा लुक दे देती है यह front end को साथी साथ जो venue का top model है उसमें भी आपको projector headlamps मिलते हैं halogen के साथ वहीं जो Kia Sonnet है उस पे आपको LED headlamps मिल रहे है विच I am sure will provide better illumination यही नहीं अगर घ्रिल को कंबेर करते हैं तो उसमें आप देख सकते हैं कि जहां वेन्यू को a cascading grill मिली है वही Sonnet को एक टिपिकल जो tiger nose grill है किया कि वो मिल रही है और frankly बता हूं तो इन दोनों गाड़ें से चूस करना थोड़ा सा मुश्किल है because they both look quite modern when viewed from front on but when you share अनलों को पसंदाएगी जिनको थोड़ी सी conservative design या जिनको शाइद प्राणी क्रेटा का लोग जादा पसंथा वही Sonnet it looks like a mini seltos it looks slightly more aggressive और यही नहीं साथ में जो इसका Sonnet का GT line version especially वो तो और भी जादा स्पोर्टी लगता है because of the red accents तो like I said अगर सिर्फ हम front end ये बात करें तो venue और Sonnet में से बहुत ही असानी से आप एक clear distinction mark कर सकते हैं and when you will probably please people who like a slightly less bold look while Sonnet is an all-out bold design which I think the youngsters will really like और चलिए अब चलते हैं site profile में और उसमें आपको बताते हैं क्या कुछ एक जसा है और क्या कुछ अलग है तो जैसा कि आपने देखा front end में Sonnet और venue में जादतर चीजें एक दूसरे से बिलकुल अलग हैं कोई बहुत similarities नहीं है तो कुछ similarities तुरंथ आपके सामने आती हैं मैं आपको बता दूँ कि दोनों ही गाडियों में आपको एक clamshell hood मिलता है जो कि इसके front end को थोड़ा सा एक tough look देता है वो ही नहीं दोनों में आपको dual tone alloy wheels मिलते हैं दोनों के ही डिजाइन काफी trendy हैं काफी attractive हैं दोनों के alloys बट अगर आप personally में से पूछे तो में को वेन्यू के alloys थोड़े जादा अच्छे लगते हैं तो यहां पर एक और similarity है जो की है इसके जो आप देख सकते हैं जो plastic आपको एक panel मिल रहा है rear windscreen के pass में side profile में यह इस गाड़ी की windscreen को एक wrap around वाला look दे देती है तो यही चीज़ आपको sonnet में भी मिल रही है और यह इन दोनों गाड़ियों का एक common feature है बट जो गाड़ी की जो बेल्ट लाइन दोनों गाड़ियों की वह एक दूर से से बिलकुल अलग है बिकोज अगर आप sonnet पे गवर करेंगे तो काफी एक steep rise आया है बेल्ट लाइन पे around जो सी प्लेर है वहाँ पे बहुत ही मामूली सा एक हलका सा राइस आया है बेल्ट लाइन पे साथी साथ जो इसका रियर कॉर्ट लास है वह भी वेन्यू का जो रियर कॉर्ट लास है उससे बड़ा है तो between the two वेन्यू हाज अस्लाइटली less complicated design and on the other hand sonnet has a more attractive design and I feel that जो भी जो इन्होंने जो थोड़ा सा drama infuse किया है एक steeply rising belt line से और एक छोटे रियर कॉर्टर ग्लास से वो sonnet को थोड़ा साथ ज्यादा खूब सरोज बना देता है और भी आपको बता दूँ कि दोनों ही गाड़ेयों में आपको silver finished roof rails मिल रहे हैं lower end पे plastic lading मिल रही है बड़ जो sonnet का GT line variant है उस पर आपको नीचे red accents भी मिल रहे हैं साथी साथ disc brake calipers पे और alloy wheel के hubcaps पे आपको एक red finish मिल रही है जो की sonnet को थोड़ा और दादा sporty बना देता है विन्यू के मुकाबले तो फाइनली अगर हम रियर एंड की बात करें तो यहां पे भी बहुत सारी common styling elements हैं दोनों गाड़ेयों में डही जो इक मिलते हैं रहीमिवहण दोनों इस और जार्इब ऐख लै November फेय को इंहां इंक दूसरी से बिल अलग बनाना दिया है पीचे से वह हैं कि टैल लाइट अगर आप वेन्ठीटिक उब आपको दो slightly squarish tail lamps मिल रही है, but sonnet पे आपको जो tail lamps मिल रही है, उस पे सबसे पहले तो LED DRL की तरह ही इस पे भी heartbeat वाला LED lightning signature है, जो कि इनको थोड़ा ज्यादा अट्राक्टिव बना देता है, और यही नहीं, यह दोनों ही जो tail lamps है, sonnet की वो एक दूसरे से, एक reflective strip से connected है, जो कि इसकी जो width है गाड़ी की उसको थोड़ा और साथ accentuate करे देता है, थोड़ी सी visual width जो है गाड़ी की वो बढ़ा देता है, तो between the two, the sonnet looks slightly wider, but that is basically due to the connecting strip between the tail lamps and the same connecting strip and the same set of tail lamps also help you distinguish between two cars easily, और फिर अगर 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 आपको पहले बोला था कि फ्रेंट की तरह, अगर आपको थोड conservative design पसंद है या आपको पुरानी क्रेटा का लुक जादा पसंद है तो शायद आपको वेनी अच्छी लगेगी इसमें क्यूंकि आपको जो हुंदी के latest design philosophy के elements जैसे की cascading रिल वगरा वो सब मिल रहा है, वहीं अगर आपको सेल्टोस की लुक जादा पसंद है और if you want a car that looks bold that looks more flamboyant, तो आपको सॉनिट जादा पसंद हैगी बिकॉज उसमें काफी सारे aggressive elements जैसे काफी bold आपको अगे tiger nose grill मिलती है यहीं इसकी side profile के बाद करें तो वहांपे काफी rising belt line है जो की थोड़ा सा sporty or dynamic touch दे दे देदे है side profile को और rear में भी जोसका reflective strip है और जादा सुंदर tail lamps है व the venue is the one for you but if you are someone who wants slightly more dramatic design some more visual drama and some more aggressiveness then the sonnet is the car that you should pick तो दस्तो अब हम बात करते हैं Hyundai Venue and Kia Sonnet के interior की और अगर आप गौर करेंगे तो दोनों ही गाडियों में आपको एक काफी compact design मिली है कि अपता प्रिच थे स्ञ्ड़िपकर दैशबोर की दैशबोर की दैशबोर is not very wide and this is slightly typical of SUVs और दोनों ही गाडियों के अगर हम दैशबोर सदेखें तो इसमें आपको काफी स्थोरे स्थोरे स्पसेश मिल रहे हैं प्रतिंदी यृज स्बारते हैं क्यूकि कवी होल्स वगर इसके इंस्रुमेंट क्लस्टर और इन्फोटेन्मेंट सिस्टम के लिए और यह जो है उसको एक सेल्टोज वाला लुक दे देड़ा दैशबोर्ड को साथी साथ इसकी जो स्टेरिंग है वो भी सेल्टोज सही आई है वही जो वेन्यू पर शेरिंग मिल रही है और इस नॉट इग्साटली था सेम इस थाट ओन दा रही है बड़स्तों हां यहां पर यह वापको यह बतादू की वेन्यू का एक रिसेंटली स्पोर्स नॉड़ल लॉंच हुआ जिस पर आपको एक लाजली डिजिटल इस्टर इन्वार्ट अश्टरमेंट कंसल मिल रहा है जिसमें इक स स्ट्रीन इन्फोर्टेंट यूनिट है वह भी वेन्यू के यूनिट से बड़ा है साथ ही में कुछ और भी ऐसे फीचर से सॉनिट वे जो कि वेन्यू पे अविलेबल नहीं है फॉर एक सॉनिट पे आपको एक बोस का सेवन स्पीकर और ऑडियो सिस्टम मिलता है विच सब यहां पर आपको ऑडियो से पेर्ड आपको मूद लाइटिंग भी मिलती है बेसिकली किया इस कॉलिंग इट लीडी साउंड मूद लैंप जो कि आपके ऑडियो और पुट के साफ से जो है जो लाइटिंग लाइटिंग के विए उसको थोड़ा सा उप्तिमाइज कर देती ह इस अब बात करें तो दोनों ही गाडियो में पेस आपको कुछ खास नहीं मिलती है इस प्रेडी कॉंपाट कार चार लों के लिए यह अच्छी है इन फैक्ट पीछाली सीट पे एक कोई आपका जो टॉडलर है अगर वो भी है तो वह ऐसी दिकत नहीं आने वाली है वर इस सिल ओके क्योंकि लेग रूम वगरा या इवन शोल्डर रूम कोई बहुत जादा नहीं मिल रहा है आपको दोनों ही गाडियों में यहां पर यह बिता दूं कि यह दोनों गाडियां सब कॉंपक्ट सूबी हैं इसलिए भी निवर हैं यूज एक्पेक्टेशन और अगर हम बात करते हैं तो उसमें भी more or less दोनों सेम हैं दोनों में आपको almost equal boot space मिल रही है और दोनों ही गाडियों की बूट्स में आप बड़े अराम से दो बड़े सूटकेस और चोटे मोटे कुछ और लगेज रख सकते हैं बड़ अगर हम overall बात करें वेन्यू और सॉनेट के सब्सक्राइब करें तो यहां पर बताना जरूरी हो जाता है एक प्लेटफॉर्म पर बेस होगे भी विजुली एक दूसरे से काफी जादा अलग है बड़ जब बात स्पेसिफिकेशन की आती है तो इस मामले में यह दोनों गाडियां काफी कुछ एक जैसी हैं आपको दोन पेट्रोल और एक डीजल वेरियंट मिल रहा है और हम पेट्रोल मॉडल की बात करें तो आपको जो बेज पेट्रोल इंजान वह एक 1.2 लीटर पा इंजन मिल रहा है डोनों ही गाडियों पर और जो टॉप मॉड़ू है उसमें आता है एक अपादा आता है य., वनलीटर ड जिसमें बिना क्लच के आप मैनूली गेर शुट कर सकते हैं वो भी आपको दोनों ही गाड़ें पर मिल रहा है बट एक चीज असी है जो सॉनिट को वेन्यू से अलग बनाती है वो है इसका डीजल आप्टिक वेरियंट विकोज वेन्यू पे आपको डीजल मॉडल में आप्ट को अप्शन नहीं मिल रहा है बट सॉनिट पे इफ यू बाइंग दीजल मॉडल यू नहीं कर पा रहे थे सिंपली बिकोज वेन्यू के डीजल मॉडल पे आपको अवेलेबल नहीं है पर यहां पर आपको इक चीज बदा दू कि किया और हुंड़ी दोनों सिस्टर कंसर्ण हैं और इन दोनों ही मनुफैक्ट्रस में मोस्ली एक पैरिटी रही है तो शायद वेन्यू पे भी बहुत जल्द डीजल पे एक आपको अवेलेबल है और वेन्यू पे नहीं है और इसलिए सॉनिट को वेन्यू से थोड़ा सा ज्यादा बहतर बना देती है स्पेशली उन लो है अटलीस्ट विजुली देर्जा क्लियर दिस्टिंग्शन बिवीन बोथ इस मॉडल्स और मेरे साफ से जिन लोगों को थोड़ी फ्लैंबॉइन डिजाइन चाहिए या एक बेबी सेल्टो लुक चाहिए वह इसली सॉनिट को चूज कर सकते हैं वेन्यू के उपर और वही जिन लोगों को पुरानी क्रेटा पसंद थी जो आपके टिपिकल हुंदी के डिजाइन एलिमेंट्स है जैसे कि एक कैस्केडिंग ग्रिल वो चीजे जिनको पसंद है वो वेन्यू को चूज कर सकते हैं यहीं अगर आप इंटीर की बात करें तो इंटीर के मामले में भी दो स्लाइट फिचर्केरण तो इंटीर थोड़ा थोड़ाए मार्के अपारिमें इंटीर के अजित का अपनाली तो स्पेक्स कि बात करें तो स्पेक्स में भी यह दो गाडें काफी कुछ उच्छ से से बिलती हो थी हैं बट सोनेट ओफर्स यू आदीर आपके वीरें व स्पे को और बता दूँ कि अभी तक हमने सॉनेट चलाई नहीं है आना ले कुछ दिरों में इस गाड़ी को चलाएंगे और तब आपके लिए एक प्रॉपर रिव्यू लेकर आएंगे फिलहाल अगर हम इन गाड़ियों के स्पेसिकेशन को इनके फीचर्स को या इनकी विजुल सब्सक्राइब और बहुत जल्ब मार्केट पे एक सक्सेस्वल प्रोडेक्ट बन सकती है हाइली कॉंपेटिटिव सब फोर मीटर सेग्मेंट में तो दोस्तों इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो के अंद पर आगया हूं जैसके आपको अभी अभी बताया कि हम बहुत जल सॉनेट का एक टेस्ट्राइब बिभ्यू लेके आना लें जिसमें हम कोशिश करेंगे कि इसके सारे वेरियंट्स का आप तक एक काफी डेटेल्डड एक टेस्ट्राइब लेकर आएं तो हमारे साथ बने रही है अभी तक आपने में सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजे और बेल आइकन दबाईए हमारे ऐसे ही वीडियो अपडेट सबसे वाले पाने के लिए यही नहीं अगर आपके दिमाग में किया सोनेट को लेके कुछ तो मैं हूँ आपका होस्ट और मेरी पूरी आश्चा है कि आप मेरे साथ बने रहेंगे अलविदा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर कर दो कर दो